हाय फ्रेंड्स, मैं Mohit India binocular shop, India telescope shop से आज एक नए वीडियो के साथ telescopes different how to choose telescope for beginners और कौन से टेलीस्कोप मॉडल हैं हमने पास में बहुत डिस्कस किया। आज ये सिंपल वीडियो है जो जिस पे हम बात करेंगे कि एक बिगनर जब टेलीस्कोप लेने जाए तो वो ये जानना चाहता है कि कौन से टेलीस्कोप डिफरेंट डिज़ाइंस आते हैं या डिफरेंट टाइप्स होते हैं। स्लाइड वन में जैसा आप देखेंगे refractor, रिफ्लेक्टिंग और कैटाडायप्ट्रिक। पिक्चर पाँच में देखेंगे refractor है, पिक्चर सिक्स में आप देखेंगे reflector है और पिक्चर सेवन में देखेंगे कैटाडायप्ट्रिक। तो सेवन जो पिक्चर है कैटाडायप्ट्रिक है, जो काफ़ी portable टाइप का टेलीस्कोप है। स्लाइड टू या पिक्चर टू में जाएं तो रिफ्रैक्टर्स की बहुत सारी किस्म आती हैं, achromat, apochromat, non achromat, table top और फिर डिफरेंट टाइप के स्टैंड्स पे जब वो टेलीस्कोप माउंट होता है या उसको बिठाया जाता है तो अल्टाजिमुथ, इक्वेटोरियल माउंट वाले, गो टू माउंट वाले, एस्ट्रोफोटोग्राफी वाले, सोलर refractor telescopes और ऑप्टिकल ट्यूब अगर सिर्फ टेलीस्कोप है और स्टैंड नहीं है। इसी तरह से अगर reflector की किस्मों पे जाएं तो रिफ्लेक्टर्स में आप सुनते होंगे Newtonian, dobsonian, table top, altazimuth, equatorial mount, go to mount और एस्ट्रोफोटोग्राफी। इसी तरह से अगर कैटाडायप्ट्रिक में जाएं तो maksutov, Schmidt Cassegrain, Dall Kirkham, Klevtsov, table top, altazimuth, equatorial mount और गो टू। आइए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। तो पहले refractor पर डिस्कस करते हैं। ये reflector का डिज़ाइन अगर आप देखेंगे तो नंबर टू में ये डिज़ाइन है। इसमें आप देखिए जो लेंसेज जहाँ लिखा है फ्रंट पे इसका लेंस लगा होता है जहाँ से लाइट अंदर ट्रेवल करती है और पीछे इमेज फॉर्म होती है जिसको आई पीस कहते हैं, जहाँ से हम देखते हैं जो लेंस होता है। तो बहुत सिंपल डिज़ाइन है। गैलीलियो ने भी आज से 400-500 साल पहले यही यूज़ किया था, 40 mm टेलीस्कोप। तो refractor telescope है क्या? Refractor telescope बेसिकली एक एक्रोमेट लेंस होता है और इनफैक्ट दो लेंस होते हैं, कॉन्केव और कॉन्वेक्स। दोनों को मिला के फ्रंट ऑब्जेक्टिव ट्यूब में बिठाया जाता है, फैक्ट्री फिटेड होता है और क्रोमैटिक और स्फेरिकल एबरेशन को रोकने के लिए ये डबलेट डिज़ाइन में अमूमन होता है जो एक्रोमेट refractor होता है। पिक्चर थ्री और पिक्चर फोर अगर आप देखेंगे तो क्रोमैटिक और स्फेरिकल एबरेशन है। पिक्चर थ्री में क्रोमैटिक एबरेशंस हैं। अगर आप MOON पे ऐसा सर्कल देख रहे हैं आ, तो इसका मतलब कि ये क्रोमैटिक एबरेशन है, ये कलरिंग इफेक्ट इसको बोलते हैं। ये कई बार telescopes में देखने को मिलता है। आ, बहुत ज़्यादा अगर अपेरेंट है इसका मतलब परफॉर्मेंस पुअर है।
स्फेरिकल एबरेशन में बेसिकली कोई भी चीज़ अगर आप देखते हैं, मान लीजिए स्टार, तो वो फूले फूले नज़र आते हैं। तो ये पिक्चर चार में एक स्फेरिकल एबरेशन का केस है, जैसे STARS हैं, इसमें आप देख रहे हैं बिल्कुल पिन पॉइंट डॉट नहीं है, जैसे नेकेड आई से नज़र आते हैं, फूले फूले नज़र आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि Telescope की मैग्निफिकेशन से फूले हुए हैं, बेसिकली Telescope जो है वो नॉन एक्रोमैट है और इसीलिए उसमें ये कोमा एरर है या स्फेरिकल एबरेशन है। तो जो भी एक्रोमैट Telescopes हैं, एक्रोमैट रिफ्रैक्टर्स हैं, उनसे कुछ बेटर मॉडल भी आते हैं जिसको बोलते हैं एपोक्रोमैटिक, जो और बेटर रिजल्ट्स देते हैं क्रोमेटिक और स्फेरिकल एबरेशन को कंटेन करने में या रिमूव करने में, क्योंकि refractor का डिज़ाइन एक ऐसा है कि उसमें थोड़ी से चांसेस रहते हैं अनलेस कि लॉन्गर फोकल रेशियो के वो हों, जैसे एफ एट या एफ सेवन या एफ नाइन। तो अमूमन थोड़ा बहुत कलर फ्रिंजिंग या कलर क्रोमेटिक एबरेशन उसमें रहता है। उसको दूर करने के लिए एक बेटर ग्लास यूज़ होता है, ईडी ग्लास, इसको एक्स्ट्रा लो डिस्पर्जन कहते हैं। तो वो एपोक्रोमेटिक होता है, वो डबलेट या ट्रिपलेट, तीन ग्लास, थ्री एलिमेंट ग्लास या टू एलिमेंट ग्लास में आते हैं, वो थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं। और सोलर Telescope वो होते हैं जो बेसिकली आपने दिन में यूज़ करने हैं सन को देखने के लिए। तो दिन में यूज़ करने का मतलब ये नहीं कि आपको उस वक्त दिन में सारे सितारे या चांद वांद या और चीज़ें SATURN JUPITER नज़र आएंगे, लेकिन सन को अगर स्टडी करना है, सन को क्यों स्टडी करना है, उसमें अगर स्पॉट्स वगैरह डार्क स्पॉट्स देखने हैं तो उसके लिए सोलर Telescope यूज़ होते हैं। तो सोलर फिल्टर्स या कुछ ऐसा एलिमेंट लगा होता है उनको ऑब्जेक्टिव लेंस में, ताकि जो रेज है सन की वो हार्मफुल ना हो, क्योंकि वैसे आप Telescope से देख नहीं सकते सन को, आ, वैसे नेकेड आई से भी और Telescope से तो बिल्कुल नहीं, मैग्नीफाइंग ग्लास से Telescope से, क्योंकि ब्लाइंड होने का खतरा है। तो लेकिन कुछ सोलर बेस्ड या सोलर Telescope हैं। अब ये पिक्चर्स आप देख रहे हैं डिफरेंट टाइप ऑफ Telescopes हैं। अगर पिक्चर सेवन की बात करूं जो कोने में बॉटम में है, एक सिंपल celestron Astromaster seventy AZ telescope है, अल्टाजिमुथ माउंट पे आता है, मतलब सिंपल माउंट है। आप इसको दाएं बाएं ऊपर नीचे कर सकते हैं, बहुत सिंपल और फ्लूइड मूवमेंट के साथ आता है ये। आप ले चुके होंगे पहले ही, आपने देखा होगा अक्सर अमेज़न पे या दूसरी ई कॉमर्स साइट्स पे। पिक्चर नाइन में अगर आप देखेंगे तो एक ये portable Telescope है, ये छोटा है, इसको टेबल टॉप कहते हैं। तो बहुत से लोग ट्राइपॉड साथ में बड़ा कैरी नहीं करना चाहते हैं, टेबल टॉप है। पिक्चर ग्यारह और बारह में देखेंगे ये सोलर Telescopes हैं। पिक्चर ग्यारह जो है कोरोनाडो करके मीड करके कंपनी है जिसने सोलर Telescope निकाला है, थोड़ा एक्सपेंसिव है, जो बेसिकली सन स्पॉट स्टडी करने के लिए ये फोर्टी एम एम अपर्चर है। और बारह नंबर में जो Telescope है वो एक नॉर्मल refractor Telescope है, बस उसमें आगे जो येलोइश कैप आप देख रहे हैं वो एक सोलर फिल्टर है जो रिमूवेबल है। तो ये Telescope आप नाइट में भी यूज़ कर सकते हैं, दिन में भी। दिन में सन स्टडी करें और नाइट में आप एस्ट्रोनॉमी करें। पिक्चर आठ जो आप देख रहे हैं ये एक refractor है, ईडी refractor है, स्काई वॉचर का आता है, हमारे पास मिल जाएगा, 102 mm ईडी refractor है और ये इक्वेटोरियल माउंट पे है। इक्वेटोरियल माउंट एक स्पेशल माउंट होता है जो अर्थ की रोटेशन को कॉम्पनसेट करता है और अगर आप अपने जगह पे नॉर्थ स्टार से अलाइन कर लेते हैं इसके एक्सिस को, या अगर ये कंप्यूटराइज्ड है तो ये ऑब्जेक्ट लोकेट करेगा अगर कंप्यूटराइज्ड है, अगर नहीं है तो भी आप इसको नॉर्थ स्टार से अलाइन करके अर्थ की रोटेशन को और कोऑर्डिनेट्स जो हैं स्काई में सेलेस्टियल बॉडीज़ के, वो स्काई मैप से पता करके आप फॉलो कर सकते हैं। सेटी सर्कल इस पे बने होते हैं इक्वेटोरियल माउंट पे, उसकी हेल्प से। ईडी refractor है, एक्सपेंसिव refractor है, हमारे पास आपको मिल जाएगा। पिक्चर टेन में सिर्फ ऑप्टिकल ट्यूब है, स्टैंड नहीं है। अगर आपके पास कैमरा ट्राइपॉड है तो उस पर वो लग जाएगा। वो भी एक ईडी refractor है, बर्क्सा का, करीब सिक्सटी फाइव थाउजेंड की रेंज में आता है। एपोक्रोमेटिक है और ट्रिपलेट डिज़ाइन है उसका। आगे चलें, <coughs> सॉरी, reflector telescope, ये वो टेलीस्कोप होते हैं जो आप आगे से देखते हैं खुले हुए हैं। इसमें जैसे पिक्चर फोर में आप देख रहे हैं, आगे फोर वेन, एक वेन, स्पाइडर वेन इसको कहते हैं, जिसने सेकेंडरी मिरर होल्ड किया हुआ है। तो पिक्चर वन अगर दोबारा देखें तो प्राइमरी मिरर पीछे होता है, जो येलोइश आप देख रहे हैं, बड़ी सी एक गोल सा डायमीटर होता है, मिरर होता है, और लाइट ऊपर से एंटर करती है क्योंकि टेलीस्कोप हॉलो होता है, ऊपर से खाली होता है, जैसे पिक्चर फोर में आप देख रहे हैं। तो लाइट अंदर एंटर करती है, पिक्चर वन में अगर दोबारा जाएं, लाइट एंटर करती है, प्राइमरी मिरर से रिफ्लेक्ट होती है और सेकेंडरी मिरर जस्ट ट्यूब के ओपन में होता है और 45 डिग्री स्लांट पे होता है, जैसा आप देख रहे हैं सेकेंडरी मिरर पिक्चर वन में, और उसके ऊपर इमेज फॉर्म होती है और वहीं पे आई पीस लगा होता है जहाँ से हम देखते हैं। तो बहुत सिंपल डिज़ाइन है, कॉस्ट इफेक्टिव डिज़ाइन है और इसमें एक फ़ायदा है refractor telescope के ऊपर कि इसमें कोई कोमा या कोई क्रोमेटिक एबरेशंस का चांस नहीं रहता और ये सस्ते बनते हैं। refractor telescope थोड़े महंगे होते हैं। refractor telescope 60 या 70 या 80 एम एम तक तो सस्ते होते हैं, लेकिन जब इनके शीशे बढ़ते हैं साइज़ के तो वो महंगे होते जाते हैं। लेकिन refractor telescope बड़े मजबूत होते हैं, फैक्ट्री फिटेड होते हैं। reflector telescope में थोड़ा सा ये रहता है कि ये दोनों मिरर जो हैं प्राइमरी सेकेंडरी ये आमने सामने होने चाहिए। अगर ये अलाइंड नहीं है तो पिक्चर हेजी हो सकती है, सही से फॉर्म ना हो। लेकिन फ़ायदा ये है कि एक तो सिंपल डिज़ाइन है, इजी टू यूज़ है, थोड़ी ट्यूब छोटी होती है, वैल्यू फॉर मनी है, बड़ा अपर्चर आपको मिलेगा सेम प्राइस में कंपेयर टू refractor, और और इसमें क्या कहते हैं, कॉमा नहीं होता, स्फेरिकल एबरेशन नहीं होते। और ये डिज़ाइन हैं, डिफरेंट पिक्चर्स हैं। पिक्चर टू और थ्री को dobsonian डिज़ाइन कहते हैं, जो मैंने आपको बताया। सिंपल वुडन स्टैंड में अल्टाजिमुथ है, आप कहीं भी हाथ से पकड़ के ट्यूब को घुमा लीजिए किसी भी डायरेक्शन में, बहुत सिंपल टू यूज़ हैं, लेकिन थोड़े बल्कि डिज़ाइन होते हैं, लेकिन वैल्यू फॉर मनी होते हैं। डीप स्काई और डीप स्काई मतलब नेबुला, स्टार क्लस्टर्स, गैलेक्सीज देखने के लिए बहुत बेस्ट होते हैं, प्लैनेट स्टडी करने के लिए भी। विजुअल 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 यूज़ के लिए ज़्यादा है। फोटोग्राफी भी अगर आप करना चाहें तो मोबाइल कैमरा वगैरह या डीएसएलआर लगा सकते हैं, लेकिन बेसिक फोटोग्राफी हो सकती है, क्योंकि ये अच्छे से आप अगर ट्रैक करना है तो आपको इक्वेटोरियल माउंट यूज़ करना पड़ेगा, जो पिक्चर फाइव और सिक्स में है। पिक्चर फाइव में जो है वो एक कंप्यूटराइज Telescope है, सेलेस्ट्रॉन का ए बी एक्स माउंट में। आ, इस टाइप के हम Telescopes बेचते हैं। और ये रिमोट कंट्रोल आप देख रहे हैं पिक्चर फाइव में। ये ऑब्जेक्ट लोकेट करता है आपके लिए, स्टील स्टैंड पे है, हैवी ड्यूटी इक्वेटोरियल माउंट पे है और साथ में computerise fully computerised go to mount है। पिक्चर फोर एक आ, आ, सिर्फ ऑप्टिकल ट्यूब है और इसकी फोकल लेंथ कम है, आ, तो मतलब मैग्निफिकेशन तो कम होगी लेकिन फील्ड ऑफ व्यू वाइड होगा। तो अगर आपने एस्ट्रो इमेजिंग करनी है, मतलब फोटोज़ लेनी है डीप स्काई की, तो इस तरह के ऑप्टिकल ट्यूब्स काफ़ी डिमांड में रहते हैं, जिनकी फोकल रेशियो एफ फोर या एफ फाइव होती है। ये भी आपको हमारे पास मिल जाएंगे। पिक्चर एट बहुत ही simple reflector telescope, Celestron Astromaster 76 L T A Z model, करीब दस हज़ार की रेंज में आपको हमसे मिलता है, सिंपल ए जेड स्टैंड पे, और एक बिगनर लेवल Telescope है। पिक्चर सेवन एक टेबल टॉप reflector मॉडल है जो डिफरेंट कंपनीज बनाती हैं। आगे चलें, तीसरी कैटेगरी Telescope की कैटाडायोप्ट्रिक या कंपाउंड कहते हैं या फोल्डेड ऑप्टिक्स कहते हैं। इसमें जैसे आप देख रहे हैं इस डायग्राम वन में या पिक्चर वन में, बेसिकली ये भी एक तरह से आप कह सकते हैं reflector Telescope की तरह इसका डिज़ाइन है, लेकिन इसकी जो लेंथ होती है Telescope ट्यूब की या ऑप्टिकल बॉडी की वो छोटी होती है। क्यों? क्योंकि अगर आप इसका डिज़ाइन स्टडी करें पिक्चर वन में, तो लाइट फ्रंट से एंटर होती है और प्राइमरी मिरर पे आती है, वहाँ से रिफ्लेक्ट होती है और फिर करेक्टर प्लेट पे आती है। करेक्टर प्लेट से फिर वापस रिफ्लेक्ट होती है और फिर दोबारा वो उस पर डायगोनल पे जाती है और फिर वापस आती है, और फिर बीच में जो होल आप देख रहे हैं जहाँ डायगोनल लगता है बैक साइड पे, वहाँ पे पिक्चर, तो तीन बार लाइट एक्चुअली ट्रेवल करती है। एक बार अंदर आती है, फिर वहाँ पे वहाँ से वहाँ जाती है करेक्टर प्लेट पे, फिर वापस जाती है नीचे पीछे डायगोनल पे। तो प्राइमरी मिरर के बीच में एक होल होता है, वहाँ पे आपका डायगोनल लगता है 90 डिग्री का, जैसे आपने refractor में देखा था। मैं अगर refractor में जाऊँ तो पीछे जो एल्बो आप देख रहे हैं 90 डिग्री की, पिक्चर 8 में, 9 में या 10 में या पिक्चर 12 में, तो वो सारे वो 90 डिग्री के डायगोनल हैं जिसके ऊपर आई पीस लगा है जहाँ से आप देख रहे हैं। तो इसी तरह से इसमें भी पीछे डायगोनल लगता है अगर आप पिक्चर 5 या 6 में देखें। अलग अलग मॉडल्स आते हैं। Go to fully computerise picture 4 में, Celestron Nexstar six S C eight S C आप सुनते होंगे, देखते होंगे ऑनलाइन भी, यूट्यूब वीडियोस भी। इस टाइप के टेलीस्कोप हमारे पास मिल जाएंगे। या पिक्चर 5 में विदाउट गो टू या कंप्यूटराइज्ड है, सिंपल इक्वेटोरियल माउंट पे है, हमारे पास मिल जाएगा 90 एम एम में। पिक्चर 6 जो है वो टेबल टॉप सिंपल एक फ़ोटो ट्राइपॉड लेकिन टेबल टॉप वाले डिज़ाइन में आता है, वो भी मिल जाएगा। पिक्चर 7 एक सिर्फ ऑप्टिकल ट्यूब है, 6 इंच में maksutov, और ये भी मिल जाएगा। पिक्चर 2 या स्लाइड 2 पे एक नज़र मारें तो बेसिकली डिफरेंट टाइप के कंपाउंड Telescopes आते हैं, उनकी व्याख्या की हुई है, संज्ञा दी हुई है, अलग अलग या क्लासिफिकेशन की हुई है। maksutov डिज़ाइन जो होते हैं, जैसे कि पिक्चर 5, 6 और 7 आपने देखी, ये maksutov में आते हैं। इसमें बेसिकली फोकल लेंथ ज़्यादा होती है और प्लानिटरी इनको बोलते हैं, या पावर ज़्यादा होती है, प्लैनेट्स पे बहुत अच्छे शार्प होते हैं। और इनका जो सेकेंडरी ऑब्जेक्ट, सेकेंडरी मिरर होता है वो कंपैरेटिवली छोटा होता है, तो कॉन्ट्रास्ट आपको अच्छा मिलता है। और क्योंकि पावर ज़्यादा होती है, फोकल लेंथ ज़्यादा होती है, तो प्लैनेट्स पे ज़्यादा अच्छा काम करते हैं compare to other designs compound telescope के, जैसे श्मिट कैसिग्रेन, जिनके अंदर लोअर फोकल लेंथ होती है और वो डीप स्काई पे थोड़े बेटर होते हैं। और अमूमन श्मिट कैसिग्रेन टाइप के टेलीस्कोप बड़े डिज़ाइन, बड़े साइज़ में ज़्यादा बनते हैं। बड़े साइज़ वाले टेलीस्कोप मैंने आपको बताया हमेशा बेटर होते हैं छोटे साइज़ के टेलीस्कोप से, क्योंकि वो लाइट ज़्यादा गैदर करते हैं लो लाइट्स में, और जो डिम ऑब्जेक्ट्स हैं उन पे बेटर वो काम करते हैं। तो श्मिट कैसेग्रेन लो पावर पे होते हैं लेकिन बड़े अपर्चर में बनाए जाते हैं और इमेजिंग, एस्ट्रो इमेजिंग के लिए या डीप स्काई पे काफ़ी अच्छा साबित होते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि maksutov डीप स्काई या प्लैनेट्स दोनों पे काम नहीं करते, दोनों पे काम करते हैं, लेकिन उनका सेकेंडरी मिरर का ब्लॉकेज कम होता है तो कॉन्ट्रास्ट थोड़ा सा ज़्यादा होता है उसमें, और maksutov थोड़े से महंगे होते हैं श्मिट कैसेग्रेन से। तीसरी कैटेगरी है रिची क्रेटियन टेलीस्कोप। 1910 में रिची क्रिटियन ने डेवलप किया था, अपने नाम से रखा। ये ज़्यादातर एस्ट्रो इमेजिंग के लिए यूज़ होते हैं। इसमें काफ़ी लोअर फोकल लेंथ होती है और एक लार्ज सेकेंडरी मिरर होता है to eliminate coma. Hubble telescope जो पिक्चर 8 में देख रहे हैं वो इस डिज़ाइन पे बनते हैं। पिक्चर 3 जो आप देख रहे हैं, पिक्चर 3 में आप क्लियरली देख रहे हैं ओरिजिनल SATURN की फ़ोटो, और अगर कोमा करेक्शन वाला टेलीस्कोप नहीं है तो कैसे वो रिफ्लेक्ट होगा। आगे चलें, ये फाइनल स्लाइड है, इसमें डिफरेंट मेजर ब्रांड्स हैं जो Telescopes बनाते हैं। बहुत से लोगों ने इंडिया में शायद इनके नाम नहीं सुने, मैंने कहा एक बार रिपीट कर दूं, पुराने वीडियो में मैंने दिखाया था। बहुत से ये डिज़ाइंस हैं, कुछ जापानीज़ कंपनी हैं, कुछ अमेरिकन कंपनीज हैं। जापान वाली कुछ बोर्ग और विक्सन वो जापान में ही बन, बनाती हैं। अमेरिकन टेलीव्यू, स्टार मास्टर, टीटर और क्यू स्टार ये और वेबस्टर क्यू स्टार, ये सारी अमेरिका में ही बनाती हैं और काफ़ी प्राउड हैं। इनके प्रोडक्ट्स एक्सपेंसिव हैं, आप गूगल कर सकते हैं। कुछ ऑस्ट्रेलियन कंपनी भी हैं एक आध, जैसे आ, आ, इसमें एक ऑस्ट्रेलियन कंपनी भी है। आ, जो ऑस्ट्रेलियन कंपनी इसमें है वो एस डी एम टेलीस्कोप के नाम से है, जो कस्टम बिल्ट dobsonian बनाती है चालीस इंच तक के। और भी बहुत से आ, मैंने इसमें डिटेल में लिखा हुआ आप देख सकते हैं। और सिंटा टेक्नोलॉजी जो चाइना की है वो सेलेस्ट्रॉन स्काई वॉचर और ओरायन को बना के देती है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया या कोई क्वेश्चंस हैं तो आप मुझसे पूछिए, और पसंद आया तो लाइक कीजिए। मेरे व्हाट्सएप नंबर nine eight double nine two one double two double two और nine five six zero six eight seven zero nine five. अब मैं विदा लेता हूँ। उम्मीद है आप सब ठीक हैं, हेल्दी हैं और घर के अंदर हैं। सोशल डिस्टेंसिंग आपने ऑब्जर्व किया हुआ है। Thank you and bye.